कि हलो दोस्तों online फार में आपका स्वागत हैं बिहार पुलिस का जो है 14 मार्च को एकजाम दो पालियों में हो चुका है ठीक है दोस्तों तो कुछ एक तरह एक जो है सुचना वायरल हो रहा है कि दोनों दोनों पालियों की परिच्छा रध हो गई तो आए जानेंगे इस वाय पलकी अपडेट के लिए तो आएए आपको बताते हैं कि यह सच है या आप हुआ है तो देखिए दोस्तों यहीं वो पीडियाप है जो लगतार वारल हो रहा है बिग्यापन संक्या 5-22 से संब्दित लिखित परिच्छा अस्थागित किये जाने के संब्द में मतोप्रून सुचना केंदिये चैन परशत सिपाही भत्ती विग्यापन संक्या 5-22 से संब्दित बिहार पुलिस संगठन में सिपाही पत के लिए भत्ती एतो दिनांग 21-22 को निर्धारी दोनों पालियों में की लिखित परिच्छा और परिहार या कारणवस अस्थागित की जाती है उ पर पूरा पता लिखा हुआ है ठीक है तो आई इसका जो है सच है या जूट इसका पता करते हैं तो सबसे पहले हम चले जाएंगे तो दोस्तों हम आ गए हैं पर इसको सर्ज करेंगे सीस बीषी को तो दोस्तों हमना सर्च कर लिया है सी अस्वीस के सब्सक्राइबेu देखें कुछिं सेट में खुले गई यह तो यह खुल चुका है और यह है बिहार पुलिस आजका जो है नोटिफिकेशन अभी कुछ नहीं आए देखे 26 दो दोर 21 को रिगार्डिंग जॉइनिंग कंडेट बिहार सौभिवान पुलिस बटालियन कॉंस्टेबल का जो है यहीं एक ठो सुचना आया हुआ था इसके जो तीन में यानि तीन जो है तीसरे माह का मार्च में कोई भी अभी तक सुचना नहीं है एक साइस कॉंस्टेबल का देखेंगे तो पंद्रा बारा दोयर सुला का सुचना है फोरेश्ट डिपार्टमेंट का देख लीजिए 26 एक आरा 2020 का सुचना है यहां पर देख सकते हैं और इसके बाद टांसपोर्ट डिपार्टमेंट लास्ट बचा हुआ है इसको हमने च पर किसी तरह का नोटिस नहीं है यह जो है पूरी तरह फेक है तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं फिर मिलेंगे एक नई सोच के साथ एक नए वीडियो के साथ थैंक्यू